कुबेर शाह पट्टी ग्राम के कामापुर ग्राम में उपस्थित हैं हम लोग। आज एक प्रकरण आया है जो ग्राम पंचायत भवन निर्माण के लिए कामापुर में ग्राम पंचायत भवन में पूर्व प्रधान राम सागर हरिजन के द्वारा ये निर्माण कराया जा रहा था, लेकिन गांव के ही एक सम्मानित व्यक्ति के द्वारा ये इस पर आरोप लगाया गया कि ये सरकार ने इस जमीन को उनको पट्टा किया है।
कैमरा ना फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज।
आइए जानते हैं क्या प्रकरण है। हमारे बीच में नवनिर्वाचित प्रधान बृजलाल प्रजापति जी हैं। मैं जानना चाहूँगा प्रधान जी की क्या प्रकरण है, ये
कैमरा ना फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज।
मैं बृजलाल प्रजापति, ग्राम पंचायत कुबेर शाह पट्टी। ये दोबारा नवनिर्वाचित प्रधान मुझे इस गांव की जनता ने बड़े प्यार से, बड़े आशीर्वाद से मुझे निर्वाचित किया है।
कैमरा ना एक फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज।
ये पंचायत भवन का कार्य पिछले 6-7 महीनों से रुका हुआ है, विवाद में पड़ा हुआ है। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि अपने गांव कामापुर के सभी संभ्रांत व्यक्तियों के सामने या सबसे राय सलाह लेकर के मैंने इस कार्य को शुरू किया और शुरू करके मैंने इसे खड़ंजा लेवल पर पहुंचा दिया है।
कैमरा ना फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज।
प्रकरण क्या है, आप इस काम को अवरोध कहाँ आ रहा है?
हाँ, पहुंचा दिया इस काम को खड़ंजे पर। लेकिन इसी गांव के समान है कि ये मेरा पट्टा है 1965 का, जबकि सन 1972 में चकबंदी हो गई है।
जी
चकबंदी के प्रकरण के बाद से खेत किसी का हो गया, कोई किसी का पा गया, कोई किसी का पा गया, लेकिन ये ज़मीन मेरे इस कुबेर शाह पट्टी कामापुर के खाते में 135 नंबर खाते पे बंजर दर्ज है, जिस पर लेखपाल कानूनगो द्वारा पैमाइश की कर दी गई है और ये ज़मीन मुझे बताई गई बनने के लिए।
कैमरा ना फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज। कैमरा ना फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज।
जो शौचालय बना है उसकी 8 फुट दीवार खड़ी हो गई है और पंचायत भवन पे खड़ंजा लग चुका है। मैंने तिवारी जी से अनुरोध किया है कि तिवारी जी इस प्रकरण को शांत करते हुए किसी ना किसी तरह से इस पंचायत भवन में मेरे ग्रामवासी सभी का हित है और ये बन जाए, ऐसा कोई रास्ता निकाला जाए।
कैमरा ना फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज।
तो इसके बाद भी कोई सुनवाई जब नहीं हो पाई तो मैंने बीडीओ से शिकायत की। मैंने एसडीएम महोदय, लंभुआ उपजिलाधिकारी महोदय को मैंने पत्र दिया और मैंने इस प्रकरण में आज सोमवार से लेकर के काम बंद पड़ा हुआ है, सीमेंट पूरी खराब हो रही है, खराब हो जाएगी वो सीमेंट, मसाला एक बोरी का एक खराब हुआ पड़ा हुआ है सामने, बिल्कुल एकदम रद्द हो गया, जो 1300-1400 रुपये का नुकसान हुआ।
कैमरा ना फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज।
मिस्त्री लेबर आते हैं बैठ करके रोजगार करने के लिए लाते हैं तो लौट जाते हैं, उनको काम नहीं मिलता है।
एसडीएम साहब क्या बोल रहे हैं इस प्रकरण पर?
एसडीएम साहब ने कहा कि आदेश मैं कर दिया हूँ <coughs> लेखपाल कानून को मैंने अनुरोध कर दिया है।
कैमरा ना फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज।
कल मैंने लेखपाल से संपर्क किया, कहा अभी मुझे कोई चिट्ठी नहीं मिली है। बीडीओ साहब ने उप जिलाधिकारी महोदय को फ़ोन करके बताया इसके बारे में, उन्होंने भी चिट्ठी लिखी है, वो भी चिट्ठी मैंने पहुंचा दिया है उप जिलाधिकारी महोदय के कार्यालय में और उसकी प्रति मैंने बीडीओ साहब के कार्यालय में प्रेषित कर दिया है।
कैमरा ना फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज।
अब मामला ये है कि ये शौचालय, ये भवन बनेगा कैसे? अगर आप लोगों का सहयोग, भाई बड़े भाई हमारे केश नारायण तिवारी जी हैं, मुझसे बड़े भी हैं, आप सबका सहयोग, आप सबका प्यार मिले तो बन करके खड़ा हो जाए।
कैमरा ना फोटो हमरे पियन खारा गिरे ले लेते हमरे बल्कि भेज।
इस पर बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं सरकार की, सरकार डीएम साहब का भी आदेश है, सभी ग्राम पंचायत के भवन निर्माण का कार्य प्रारंभ होकर के समापन की तरफ पहुंच गया है, लेकिन कुबेर शाहपट्टी ग्राम पंचायत भवन का अभी शिलान्यास नहीं हो पा रहा है पूरी तरह से। मैं क्या करूं ऐसी स्थिति में? मेरा शासन से सहयोग मिलना चाहिए, ये मेरी अपील है।
क्या आपने एसडीएम साहब अगर आपकी बात को नहीं मान रहे हैं तो क्या आपने उच्चाधिकारियों से इसकी शिकायत किया?
अब मैं देखूंगा, सोमवार को तहसील खुलती है, एसडीएम साहब के पास मैं जाऊंगा, अगर वहां से मेरी बात नहीं बनती है तो मैं जिलाधिकारी महोदय सुल्तानपुर को एक पत्र के माध्यम से प्रेषित करूंगा कि क्या किया जाए। सीमेंट खराब हो जाएगी, नुकसान हो जाएगा, इसकी भरपाई कौन करेगा, सरकार करेंगे कि और कोई करेगा?
बहुत बहुत धन्यवाद। आइए UP live 100 के साथ हम अपने सहयोगी पंकज तिवारी के साथ डॉक्टर रवि तिवारी।
लैट्रिन।